नमस्कार दोस्तों, मैं अनूप, एक फार्मासिस्ट, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऑफ्लॉक्सासिन के बारे में और देखेंगे इस वीडियो में पूरी कंप्लीट डिटेल्स ऑफ्लॉक्सासिन के बारे में, इसके क्या यूज़ होते हैं, क्या dose हैं, side effects क्या होते हैं और स्ट्रेंथ किस किस स्ट्रेंथ में ये आपको मिल जाएंगे। और इसके साथ ही साथ देखेंगे कि किस किस डोजेस फॉर्म में ऑफ्लॉक्सासिन मार्केट में अवेलेबल है और अगर आप इसे खरीदने जा रहे हैं तो किस ब्रांड नेम से खरीदेंगे। और फिर वीडियो में ये भी देखेंगे कि इसके कंट्रा इंडिकेशंस क्या क्या हैं। वीडियो को बिना स्किप किए हुए शुरू से अंत तक देखें ताकि ऑफ्लॉक्सासिन के बारे में पूरी कंप्लीट डिटेल्स में आपको जानकारी मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं ऑफ्लॉक्सासिन होता क्या है। ऑफ्लॉक्सासिन एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है जो कि फ्लोरोक्विनोलोन्स क्लास से बिलोंग करती है, जिसका यूज किया जाता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन को सही करने के लिए। जो भी इन्फेक्शन बैक्टीरिया की वजह से होते हैं उनको सही करने के लिए इसका यूज किया जाता है। ऑफ्लॉक्सासिन जो है वो दोनों तरह के बैक्टीरिया के ऊपर एक्टिव होता है, उन पर काम करता है, ग्राम निगेटिव और ग्राम पॉजिटिव दोनों तरह के बैक्टीरिया को मारता है और उन्हें खत्म करता है। ऑफ्लॉक्सासिन बैक्टीरिया को किल करता है, उसके बाद जो भी आपको डिजीज हुई रहती है उसको सही करता है। अब इसके आगे देख लेते हैं डोजेज फॉर्म, क्या क्या है डोजेज फॉर्म ऑफ्लॉक्सासिन के मार्केट में अवेलेबल हैं। तो ये आपको इंजेक्शन के फॉर्म में मिल जाएंगे, टैबलेट के फॉर्म में, और फिर से सस्पेंशन के फॉर्म में और ऑफ्थेल्मिक प्रिपरेशन में आई ड्रॉप और ईयर ड्रॉप में भी ये आपको इजीली मिल जाएंगे। अब इसके आगे देख लेते हैं कि ब्रांड नेम्स क्या क्या हैं ऑफ्लॉक्सासिन को, अगर आप इसे खरीदने जा रहे हैं तो किस किस ब्रांड नेम से ये आपको मार्केट में ईजिली मिल जाएंगे। तो ये आपको ओफ्लोमैक्स से मिल जाएंगे, जेनफ्लॉक्स, ऑफ्लॉक्स, ऑफ्लोडेप और ऑफ्लॉक्सासिन दवा का जेनरिक नेम है, ये अपने जेनरिक नेम से भी मार्केट में इजीली अवेलेबल है, तो आप इसके जेनरिक नेम से भी खरीद सकते हैं। हो सकता है कि जो ब्रांड नेम है वो आपके एरिया और डॉक्टर के अकॉर्डिंग चेंज हो, लेकिन इसमें जो आपको कंपोजिशन जो मिलेगा वो ऑफ्लॉक्सासिन टैबलेट ही होगा, तो आप इसे ले सकते हैं। अब इसके आगे देख लेते हैं स्ट्रेंथ, किस किस स्ट्रेंथ में ऑफ्लॉक्सासिन कंपनियों द्वारा बनाया जाता है। तो इसे 100 मिलीग्राम, 200 मिलीग्राम और 400 मिलीग्राम के अलग अलग स्ट्रेंथ में इसे बनाया जाता है। अब इसके आगे देखते हैं यूजेस को पूरे डिटेल्स में कि इसके जो यूजेस हैं क्या क्या यूजेस होते हैं, तो उसको देखते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं लंग्स इन्फेक्शन। अब लंग में इन्फेक्शन होता है, जैसे कि सीओपीडी डिजीज होती है पेशेंट को, तो इसमें क्या होता है पेशेंट जो होते हैं उनको सांस लेने में परेशानी होती है, तो वहाँ पे जो डॉक्टर होते हैं वो ऑफ्लॉक्सासिन को प्रिस्क्राइब करते हैं और ये जो होता है लंग इन्फेक्शन जो होता है उसे सही करता है और काफ़ी जल्द ही उसे पेशेंट को राहत मिल जाती है। इसके आगे कम्युनिटी एक्वायर्ड न्यूमोनिया होता है, एक नाम का डिजीज होता है, उसमें भी इसे यूज किया जाता है। अब इसमें क्या होता है, ये एक लंग्स इन्फेक्शन है जिसमें पेशेंट को सांस लेने में परेशानी रहती है, खांसी आता है, चेस्ट में पेन रहेगा, साथ ही साथ फीवर भी देखा जाता है, फिर सांस लेने में भी परेशानी होती है, तो इस तरीके का इस तरीके का प्रॉब्लम उसमें देखा जाता है। कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनिया होता है, इसमें भी डॉक्टर ऑफ्लॉक्सासिन का प्रयोग करते हैं अपने पेशेंट के लिए। और इसके आगे जो इसका यूज है प्रोस्टेटाइटिस में है। अब आगे इसका प्रोस्टेटाइटिस में इसका यूज क्या होता है, इसमें मेल जो होते हैं उनके प्रोस्टेट ग्लैंड जो होता है उसमें स्वेलिंग हो जाती है, जिसके वजह से यूरिनेशन में प्रॉब्लम होता है, यूरिन में उनको दर्द रहता है, यूरिन के टाइम पे दर्द होता है या फिर यूरिन रुक रुक करके आता है, तो वहाँ पे इसे ओफ्लॉक्सासिन को प्रेस्क्राइब किया जाता है पेशेंट को डॉक्टर द्वारा। आगे देख ले रहे हैं स्किन इन्फेक्शन होता है, उसमें भी डॉक्टर ओफ्लॉक्सासिन को प्रिस्क्राइब करते हैं अपने पेशेंट को। इसके आगे फिर से जो होता है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है, इसमें क्या होता है कि यूरिन के समय क्या होता है कि जलन रहेगा यूरिन में, साथ साथ उसके यूरिन रुक रुक कर आता है और यूरिन के समय पे पेन भी रहता है, पेन भी होता है, तो वहाँ पे भी इसे यूज़ किया जाता है, ओफ्लॉक्सासिन को प्रिस्क्राइब किया जाता है पेशेंट को। इसके फिर आगे जो होता है डायरिया में भी होता है, इसका यूज़ किया जाता है। इन्फेक्शनल डायरिया, जैसे कुछ कंटामिनेटेड फूड खा लेते हैं उसके वजह से अगर डायरिया हो जा रही है जिसमें बार बार आपको दस्त आ रहे हैं, तो वहाँ पे भी आप ओफ्लॉक्सासिन डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है, वहाँ पे भी आप ओफ्लॉक्सासिन ले सकते हैं। इसके आगे आप देख लेते हैं कंट्रा इंडिकेशंस, क्या क्या कंट्रा इंडिकेशंस हैं, किस किस पेशेंट को ओफ्लॉक्सासिन नहीं लेना चाहिए। तो अगर अगर आपको लीवर प्रॉब्लम है या फिर किडनी से रिलेटेड किसी भी तरीके का प्रॉब्लम है तो ओफ्लॉक्सासिन को नहीं लेना चाहिए। फिर इसके आगे सीजर के पेशेंट हैं या एपिलेप्टिक एपिलेप्सी की प्रॉब्लम है या सीजर की प्रॉब्लम है, वहाँ पे भी पेशेंट को नहीं लेना चाहिए। आगे प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग मदर को भी इसे नहीं लेना चाहिए। और अगर कोई पेशेंट है जो एलर्जिक है फ्लोरोक्विनोलोन्स क्लास की मेडिसिन से, तो उसे भी ओफ्लॉक्सासिन नहीं लेना चाहिए। अगर अगर इसमें से किसी भी तरीके का अगर आपके साथ कोई प्रॉब्लम है तो अपने डॉक्टर को ज़रूर बताएँ, ताकि डॉक्टर जो है आपको उसके जगह पे किसी और मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करे। अब इसके आगे देख लेते हैं side effects. तो इस जैसे कि ये मेडिसिन आपने देखा काफ़ी यूज़फुल है, तो इसके कुछ side effects भी हैं। तो जो side effects आपको मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ, तो ये जो इसके साइड इफेक्ट हैं वो नोजिया और वोमिटिंग हो सकती है। इसके साथ ही साथ फिर क्या होता है कि स्टमक में पेन रह सकता है, आपके पेट में दर्द रहेगा, अकड़न के साथ दर्द रह सकता है। फिर इसके साथ ही साथ हेडेक रह सकता है, सिर में दर्द रह सकता है। और फिर क्या इसके अलावा फिर क्या होता है कि यूरिन जो होता है, यूरिन में ब्लड आ सकता है और ज्वाइंट पेन रह सकता है। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स जो हैं वो आपको देखने को मिल सकते हैं अगर आप ओफ्लॉक्सासिन ले रहे हैं तो। अगर इस तरीके का या फिर इसके अलावा कोई अनवांटेड इफेक्ट अगर आपके बॉडी पे दिख रहा है तो ओफ्लॉक्सासिन को लेना बंद करें और अपने डॉक्टर से मिले और उनको अपनी प्रॉब्लम बताएं, ताकि डॉक्टर जो हैं वो ओफ्लॉक्सासिन के जगह पे किसी और मेडिसिन को प्रेस्क्राइब करें या फिर उसके डोजेज में जो भी वेरिएशन करना हो वेरिएशन करके आपको दें, ताकि आपको फर्दर किसी और चीज़ों का परेशानियों का सामना ना करना पड़े। अब इसके आगे देख लेते हैं हम डोजेज, और डोजेज़ क्या क्या हैं। तो जो डोज होता है वो पेशेंट के एज, वेट और फिर जो डिजीज़ होती है उसके सीवियरिटी के अकॉर्डिंग जो है डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं, इसे देते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि देख लेते हैं हम लोग कॉमन जो डोज है वो कॉमन डोज देख लेते हैं एडल्ट के लिए। तो जो 200 मिलीग्राम की टैबलेट होती है उसे पूरे दिन में दो बार लेना होता है। फिर क्या होता है अगर 400 मिलीग्राम की टैबलेट है तो उसे दिन में दो बार लेना होता है। और जो ड्यूरेशन होता है जो ड्यूरेशन होता है इसको लेने का वो होता है आपको सात दिन से लेकर के चौदह दिन तक इसे कंटिन्यू आपको लेना पड़ता है। और कब क्या होता है इन्फेक्शनल जो डायरिया होता है तो इन्फेक्शन डायरिया में जो डोज होता है वो डोज जो होता है वो तीन दिन से लेकर के सात दिन तक दिया जाता है। और उसमें भी जो डोज का वेरिएशन है दो सौ एम जी या चार सौ एम जी कितने का देना है वो डॉक्टर वो अपने अकॉर्डिंग प्रिस्क्राइब करते हैं।
और फिर जो होता है हाफ लाइफ जो है ofloxacin का हाफ लाइफ वो क्या होता है, आठ घंटे से नौ घंटे का इसका हाफ लाइफ है। तो यहाँ पे मैंने पूरे फुल कंप्लीट डिटेल्स में आपको ofloxacin के बारे में जानकारी दे दी है, आपको बता दिया है। I hope video आपको पसंद आई हो। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्त फैमिली के साथ वीडियो को शेयर करें ताकि उनको भी ofloxacin के बारे में पता चल सके और ofloxacin का यूज़ क्या है, कहाँ पे इसको यूज़ करते हैं, इसके बारे में पता चल सके। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑन करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की अपडेट आपको मिलते रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।